हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डबल कलर का design लेकर आई हूँ। आज मैं आपको design बनाना सिखाऊँगी कि ये design कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये design देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस design को आप बच्चों के स्वेटर, लेडीज कारडीगन, लेडीज half जैकेट, गर्ल्स टॉप, frock, kurti, cap किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये design बहुत ही सुंदर लगता है। इस design को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये design आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये design सीधी साइड से शुरू होता है और 12 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद जब किसी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये design शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये design कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, बॉर्डर के बाद जो design की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। एक design कंप्लीट करने के बाद आप इसमें चार, छः, आठ या दस सिलाइयों का बीच में गैप रख सकती हैं और उसके बाद फिर से इस design को बना सकती हैं। मैंने यहाँ पर ये चार सिलाइयों का गैप रखा है। इस design को बनाने के लिए मैंने ये तीन प्लाई वाली ऊन ली है और नौ नंबर की इसमें मैंने ये सिलाई यूज की है। अगर आप भी इस तरह से तीन तार वाली ऊन से बनाना चाहती हैं तो नौ नंबर की सिलाई यूज कीजिए, और अगर आप इसे एक तार वाली जो ऊन होती है ओसवाल, वर्धमान किसी भी कंपनी की, तो उसमें आप दस नंबर की सिलाई यूज कीजिए। तो ये design की पहली सिलाई है और ध्यान दीजिएगा कि कैसे बनेगी। आप बॉर्डर बनाने के बाद फंदे बढ़ा लीजिए और सीधी साइड से अपना सेकंड कलर ज्वाइंट कर दीजिए। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं हमेशा ही उल्टा बना कर लेती हूँ। तो जो हमारा इसका बेस कलर है पिंक कलर, पहला फंदा मैं इसे उल्टा बनाऊंगी। धागे को पीछे कर लेंगे। अब हम अपना ये सेकंड कलर लेंगे और यहाँ से हमारा ये design शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, एक फंदा हम यहाँ पर ये जो हमारा ग्रीन कलर है इसे सीधा बुन देंगे। अब पांच फंदे हम पिंक कलर से बनाएंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। सिलाई हमने सीधी साइड से पूरी सीधी ही बनानी है। इसमें सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से सिलाइयाँ उल्टी बनेंगी, सिर्फ फंदों का ही हमें फेर बदल करना है। पांच फंदे पिंक कलर से बनाने के बाद एक फंदा अब हम ग्रीन कलर से बुन देंगे। फिर से पांच फंदे हम पिंक कलर से बनाएंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए स्टिच को छोड़कर यहाँ तक हमने ये बारह फंदे का design बनाया है। इसी design को अब बार बार रिपीट करेंगे। तो एक फंदा अब ग्रीन कलर से बनाएँगे, फिर पाँच फंदे हम पिंक कलर से बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक फंदा हम ग्रीन कलर से बना देंगे, फिर से पाँच फंदे पिंक से बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर एक फंदा हम ग्रीन कलर से बुन देंगे। पूरी सिलाई आपकी ऐसे ही जाएगी, एक फंदा ग्रीन कलर से, फिर पाँच पिंक कलर से। आप अपनी पसंद के कोई भी दो कलर ले लीजिए, एक डार्क एक लाइट। तो ये देखिएगा, हमारा लाइट हमने यहाँ पर पिंक लिया है और डार्क यहाँ पर ग्रीन लिया है। तो एक फंदा हमने डार्क कलर से बनाया है और पांच फंदे हमने लाइट कलर से बनाए हैं। तो ये देख लीजिएगा, अब ये लास्ट में हमारे दो फंदे बचे हैं। तो एक हम ये ग्रीन कलर से बुन देंगे और लास्ट का हमारा स्टिच है तो इसको हम अपने पिंक कलर से उल्टा बुन देंगे। पहली सिलाई design की कंप्लीट हो गई है। ये design हमारा सीधी और उल्टी दोनों ही सिलाइयों पर बनता है। तो दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा स्टिच है, इसे उल्टा बनाएंगे। अब ये जो ग्रीन कलर का फंदा है इसको हम पिंक से बना देंगे और नेक्स्ट वाले फंदे को हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। अब ये जो पांच पिंक थे इसमें से अब हमारे तीन बनेंगे। देखिए, एक, दो और ये तीन। अब इधर से ये जो हमारा फंदा पिंक कलर का है इसको हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और ये जो ग्रीन वाला है इसको भी हम ग्रीन कलर से बुन देंगे और एक हम इस साइड से बुन देंगे। तो तीन फंदे हमारे ये ग्रीन कलर के हो गए हैं। अब तीन फंदे हम पिंक से बनाएंगे। ये देखिए, एक, दो और ये तीन। अब ये जो पिंक फंदा है इसको हम ग्रीन कलर से बना देंगे। तो ये देखिए, पहला फंदा स्टिच है, इसे छोड़कर हमने यहाँ तक ये बारह फंदे का design बनाया है। देखिए, दो, तीन, पाँच, तीन, आठ, तीन, ग्यारह, एक, बारह। अब इसी design को हम दोबारा से रिपीट करेंगे। तो ध्यान से देख लीजिए, ये जो ग्रीन कलर का फंदा है इसको अब हम यहाँ पिंक वाले कलर से बुन देंगे और यहाँ पर ये जो पांच फंदे पिंक दिख रहे हैं इसका एक फंदा हम ये ग्रीन से बना देंगे। फिर तीन फंदे हम पिंक कलर से बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो पिंक है इसको हम ग्रीन से बनाएंगे। तो देखिए, एक, दो और ये तीन। फिर से हम तीन फंदे पिंक कलर से बनाएँगे। ये देखिए, एक, दो और ये तीन। और ये जो पिंक फंदा दिख रहा है इसको हम ग्रीन से बना देंगे। तो ये देख लीजिएगा, अब यहाँ से यहाँ तक हमारा ये दूसरा पैटर्न रिपीट हो गया है। देखिए दो और तीन पाँच और तीन आठ और तीन ग्यारह और एक बारह। फिर से इसी design को रिपीट करेंगे। ये जो ग्रीन फंदा दिख रहा है इसको हम पिंक से बनाएंगे। अब ये जो पांच पिंक हैं इसमें से एक फंदा हम यहाँ ग्रीन बुन देंगे, फिर तीन हम पिंक बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब तीन फंदे यहाँ ग्रीन हो जाएंगे। तो देखिए एक, दो और ये तीन। फिर से तीन फंदे पिंक आएंगे, एक, दो और ये तीन। अब ये जो पिंक वाला फंदा है इसको हम यहाँ ग्रीन बुन देंगे। तो ये देख लीजिए यहाँ से यहाँ तक अब हमारा ये तीसरा पैटर्न कंप्लीट हो गया है। लास्ट में जो दो फंदे बच गए हैं, एक ये ग्रीन वाला और एक ये पिंक वाला, ये दोनों ही हम पिंक कलर से बुन देंगे। दो सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई पर। तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे। अब ये जो पिंक फंदा है इसे पिंक से बनाएंगे और ये जो ग्रीन दिख रहा है इसको भी हम पिंक कलर से बुन देंगे। अब देखिए इस वाले फंदे को हम ग्रीन कलर से बना देंगे। अब ये बीच वाला जो फंदा है इसको हम पिंक से ही बुन देंगे। अब यहाँ पर हमारे पांच फंदे ग्रीन कलर से आएंगे। तो ये देखिए एक, दो, तीन, चार और एक हम इस साइड से ले लेंगे। तो ये देखिए पांच फंदे हमारे यहाँ ग्रीन कलर से आ गए। अब देखिए ये वाला जो फंदा है इसको हम पिंक कलर से बुन देंगे। हम अपना ये वाला लेंगे पिंक वाला धागा और इससे हम और इसको हम ऐसे सीधा बुन देंगे। अब ये वाला जो फंदा पिंक दिख रहा है इसको हम ग्रीन कलर से बुन देंगे। अब ये जो बीच के तीन फंदे हैं, देखिए एक ग्रीन, एक पिंक और एक ग्रीन, ये तीनों ही फंदे अब हमारे पिंक कलर से बनेंगे। देखिए एक और ये दो और ये तीन। अब देखिए ये जो तीन फंदे आपको पिंक दिखेंगे इसका एक फंदा आप ये ग्रीन से बना दीजिए और इस बीच वाले को पिंक से बनाइए। अब यहाँ पर फिर से हमारे पांच फंदे ग्रीन कलर से आएंगे। तो ये देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब फिर से देखिए, ये जो फंदा पिंक दिख रहा है, इसको हम पिंक से ही बनाएँगे। अब इधर में ये वाला हमारा ग्रीन हो जाएगा और अब तीन फंदे ये पिंक बनाने हैं, इधर का ग्रीन, बीच का पिंक और ये ग्रीन, तीनों को हम पिंक धागे से बुन देंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब फिर से देखिए, ये जो हमारे तीन फंदे पिंक दिख रहे हैं, इसका ये एक फंदा हम ग्रीन कलर से बुन देंगे, बीच वाले को पिंक से बनाएँगे और ये जो पिंक दिख रहा है अब इसको और आगे के पांच फंदे यहाँ ग्रीन हो जाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये वाला फंदा बीच का पिंक कलर से बनेगा। अब यहाँ पर ये ग्रीन हो जाएगा और लास्ट के जो फंदे होंगे अब हमारे ये पिंक बनेंगे। तीन फंदे आएंगे लास्ट में, देखिए एक, दो और एस स्टिच को हम उल्टा बुन देंगे। तो तीन सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। तो अब इसकी चौथी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे कंप्लीट करनी है। पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। इसके बाद देखिए एक, दो और ये जो ग्रीन वाला है इसे भी हम पिंक से ही बना देंगे। तो स्टिच के बाद हमारे तीन फंदे पिंक से आ गए हैं। अब ये जो पिंक है इसको हम ग्रीन कर देंगे। यहाँ हमारे जो पांच फंदे ग्रीन हैं इसमें से अब हम एक पिंक बनाएंगे और तीन फंदे अब ये हम देखिए ग्रीन से बुनेंगे। एक, दो और ये तीन। और ये वाला जो ग्रीन दिख रहा है इसको हम पिंक से बुन देंगे और ये जो पिंक है इसको हम ग्रीन बना देंगे। अब ये देखिए तीन फंदे आपको ये पिंक दिख रहे हैं, एक इधर का ग्रीन और एक इधर का ग्रीन, ये हमारे पांच फंदे यहाँ पिंक बन जाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब फिर से देखिएगा, ये जो पिंक फंदा है इसको हम ग्रीन वाले से बुन देंगे। अब देखिए जो पांच फंदे ग्रीन हैं इसमें से एक फंदा हम पिंक बना देंगे और बीच के तीन हम ग्रीन से बनाएंगे। ये एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो ग्रीन है इसको हम पिंक से बना देंगे।
और यहाँ पर देखिए ये जो पिंक फंदा दिख रहा है, इसको हम ग्रीन से बनाएँगे। अब फिर से हमें पांच फंदे पिंक बनाने हैं, तीन ये हैं, एक ये वाला ग्रीन और एक ये वाला। तो अब पांच पिंक हो जाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये देखिए मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। स्टिच को छोड़कर तीन, दो पाँच, तीन आठ, दो दस और दो बारह, यहाँ तक हमारा ये एक पैटर्न कंप्लीट होता है। उसके बाद देखिए तीन, दो पाँच, तीन आठ, दो दस और दो बारह, ये दूसरा पैटर्न हमारा कंप्लीट होता है। तीसरे के लिए देखिए अब तीन पिंक और ये जो पिंक फंदा है इसको हम ग्रीन से बना देंगे। अब जो पांच फंदे ग्रीन हैं इसमें से एक हम पिंक से बनाएंगे और फिर बीच के तीन ग्रीन से बुन देंगे। एक, दो और ये तीन। ये जो ग्रीन दिख रहा है इसको हम पिंक से बुन देंगे। अब यहाँ पर देखिएगा ये जो हमारा पिंक फंदा है इसको ग्रीन से बुन देंगे। अब लास्ट में देखिए तीन पिंक हैं और एक ग्रीन है, ये सारे हमारे पिंक से बनेंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, ये वाले दो फंदे हमारे इस इधर थे, तो तीन, तीन छः, तीन तिया नौ और एक दस, और दो फंदे हम ये वाले जब काउंट करेंगे तो हमारे यहाँ तक बारह फंदे का design बन जाता है। और लास्ट के जो दो फंदे होते हैं ये हमारे पिंक से ही बनेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे हम उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे अब हम सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। अब देखिए ये पिंक, ये ग्रीन और ये पिंक, ये तीन फंदे हम ग्रीन कलर से ऐसे बना देंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये वाले जो तीन फंदे ग्रीन कलर से हैं इसमें से एक पिंक बना देंगे, बीच वाले को ग्रीन से बुन देंगे और अब इस फंदे को हम पिंक बना देंगे। तो ये देखिए अब ये पिंक, ये ग्रीन और ये पिंक, ये तीन फंदे हम फिर से ग्रीन कलर से बुन देंगे। ये देखिए एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर हम तीन फंदे पिंक कलर से बनाएंगे। ये देखिए एक, दो और ये तीन। तो ये देखिएगा यहाँ पर अब हमें फिर से इसी पैटर्न को रिपीट करते जाना है। ये वाले जो हमारे फंदे हैं, अब यहाँ से हम आगे पैटर्न की स्टार्टिंग करेंगे। तीन, तीन छः, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, ये जो design है इसी को अब आगे रिपीट करना है। तो फिर से देखिए एक पिंक, एक ग्रीन, एक पिंक, ये तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बना देंगे। एक, दो तीन। अब ये जो ग्रीन कलर के तीन फंदे हैं, इसमें से एक फंदा पिंक से बना देंगे और ये जो बीच का फंदा है, इसको हम ग्रीन कलर से बनाएँगे। इस वाले फंदे को फिर से हम पिंक से बुन देंगे। तो ये देखिए, इसको हम पिंक से बना देंगे। अब ये वाला पिंक, ये ग्रीन और ये पिंक, ये तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएँगे। देखिए, एक, दो और ये तीन। अब तीन फंदे हम पिंक से बनाएँगे। देखिए, एक, दो और ये तीन। तो ये देखिए, अब यहाँ से यहाँ तक का जो design है, इसको हम एक बार फिर से रिपीट करेंगे। आपके जितने भी फंदे होंगे, आपको ऐसे ही रिपीट करते जाना है। तो देखिए, एक, दो और ये तीन। तो ये देखिए, ये पिंक, ये ग्रीन, ये पिंक, ये तीनों हमने ग्रीन से बना दिए। अब ये जो ग्रीन तीन फंदे दिख रहे हैं, इसमें से एक हम पिंक से बनाएँगे, बीच वाले को ग्रीन से बना देंगे और अब इस तीसरे फंदे को पिंक से बना देंगे। अब देखिए, एक, दो और ये तीन, ये तीन फंदे जो हैं इनको हम ग्रीन कलर से बनाएँगे। एक, दो और ये तीन। लास्ट में आपके इस तरह से तीन फंदे बचेंगे। दो फंदे आप सीधे बना दीजिए और एस स्टिच को उल्टा बुन दीजिए। तो पाँच सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं। छठी सिलाई उल्टी साइड से। छठी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कि हम कैसे कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए, पहला फंदा इसका हमारा एस स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। अब ये जो दो पिंक हैं, इसमें से हम यहाँ एक फंदा बनाएँगे। अब ये वाला पिंक, तीन ये वाले ग्रीन और एक ये वाला पिंक, पाँच फंदे हम ग्रीन कलर से बुन देंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये वाला जो ग्रीन कलर का फंदा है, इसको हम पिंक से बना देंगे। इसको हमने पिंक से बनाया। अब देखिए, ये पिंक, तीन ये ग्रीन और एक ये वाला पिंक, ये पाँच फंदे हम फिर से ग्रीन वाले धागे से बना देंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जो इसके बीच का फंदा है, इसको हम फिर से पिंक कलर से बनाएँगे। ये देखिए, अब फिर से हमें पाँच फंदे ग्रीन बनाने हैं। ये पिंक, तीन ये ग्रीन और एक ये पिंक। तो हम अपना ग्रीन कलर का धागा लेंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जो ग्रीन धागा फंदा हमारा, इसको हम पिंक कलर से बना देंगे। फिर से हमें पाँच ग्रीन करने हैं। देखिए, एक इस साइड का पिंक, तीन ये वाले ग्रीन और एक इस साइड का। तो पाँच फंदे अब हम ग्रीन कलर से बुन देंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये वाला फंदा हम पिंक से बनाएँगे। पूरी सिलाई में पाँच फंदे ग्रीन कलर के आएँगे और एक फंदा पिंक कलर से आएगा। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए ये जो ग्रीन कलर का है इसे हम पिंक से बुन देंगे। फिर से पाँच फंदे ग्रीन कलर से बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। लास्ट में देखिए दो फंदे बचेंगे, एक design का है और एक हमारा स्टिच है, तो दोनों को हम उल्टा बुन देंगे। अब आ जाइएगा इसकी सीधी साइड की सिलाई पर और सातवीं सिलाई पर। तो सातवीं सिलाई पर देखिए कैसे करेंगे। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे हम उल्टा बना देंगे। धागा पीछे करेंगे। अब ये जो पिंक कलर का फंदा है इसे पिंक से ही बना देंगे। अब ये जो पांच फंदे हमारे ग्रीन कलर से हैं इसमें से हम एक फंदा ऐसे पिंक से बुन देंगे। अब तीन हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर देखिए ये जो ग्रीन कलर का फंदा है इसको हम पिंक से बनाएंगे और ये जो पिंक दिख रहा है इसको हम यहाँ ग्रीन कलर से बना देंगे। और इधर का जो ग्रीन है इसे अब हम पिंक से बनाएंगे। अब तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बुन देंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब यहाँ का जो फंदा है ग्रीन वाला इसको हम पिंक बुन देंगे। अब ये देखिए ये एक फंदा स्टिच है, इसे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो design बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। देखिए दो, तीन, पाँच और तीन आठ और तीन ग्यारह और एक बारह फंदे का ये design है। तो देखिए अब ये जो पिंक है इसे भी हम पिंक से ही बना देंगे। अब ये जो नेक्स्ट पांच फंदे ग्रीन वाले हैं एक फंदा इसका पिंक कर देंगे। तीन फंदे अब हम ग्रीन कलर से बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो ग्रीन है इसको हम पिंक से बनाएंगे। जो पिंक वाला फंदा है उसको हम ग्रीन से बना देंगे। फिर ग्रीन वाले को पिंक से बनाएंगे। अब यहाँ तीन फंदे ग्रीन कलर के आएंगे, एक, दो और ये तीन। अब ये जो ग्रीन है इसको हम पिंक से बनाएंगे। तो यहाँ पर इसके ये दो पार्ट कंप्लीट हो गए हैं। देखिए यहाँ से आगे दो, तीन, पाँच, तीन, आठ, तीन, ग्यारह और एक बारह। फिर से हमने design को रिपीट करना है।
ये पिंक वाला फंदा इसको पिंक से बनाएँगे। एक फंदा इधर के ग्रीन में से पिंक बुन देंगे तो तीन फंदे एक साथ पिंक आते हैं। अब तीन ही हम ग्रीन बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब ये जो ग्रीन फंदा है इसको पिंक वाले कलर से बनाएँगे। जो पिंक है इसको हम ग्रीन बुन देंगे। अब यहाँ पर जो पांच फंदे ग्रीन हैं इसका एक फंदा ये पिंक से बुनेंगे। अब तीन हम ग्रीन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो ग्रीन है इसको हम पिंक बुन देंगे। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक को सीधा बुन देंगे और स्टिच को हम उल्टा बना देंगे। सात सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं। अब आज ये आठवीं सिलाई पर, आठवीं सिलाई पर देखिए पहला फंदा इसका ये स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब एक, दो और ये जो तीन फंदे ग्रीन दिख रहे हैं इसमें से एक पिंक बुन देंगे। ग्रीन का जो बीच वाला फंदा है इसे ग्रीन से बनाएंगे। अब ये वाला जो ग्रीन है इसको हम पिंक बुन देंगे। अब देखिए एक ये पिंक, एक ये ग्रीन, एक ये पिंक, ये तीन फंदे हम यहाँ ग्रीन कलर से बुन देंगे। एक, दो और ये तीन। अब एक हम यहाँ पिंक बनाएंगे, फिर एक हम ग्रीन फंदा बुन देंगे। ये जो ग्रीन है इसको पिंक बना देंगे। तो ये देखिएगा, अब ये जो तीन फंदे पिंक दिख रहे हैं ये हमारे पिंक ही बनेंगे। तो यहाँ बीच में पांच फंदे पिंक आ जाएंगे। तो देखिए एक पहले बनाया, दो, तीन, चार और ये पांच। अब ये जो बीच में ग्रीन फंदा है इसको हम ग्रीन कलर से बुन देंगे, फिर ग्रीन वाले को पिंक बना देंगे। फिर यहाँ तीन फंदे हमारे ग्रीन हो जाएंगे, ये पिंक, ये ग्रीन और ये पिंक। तो एक, दो और ये तीन। अब इधर जो ग्रीन कलर के फंदे हैं इसमें से एक हम पिंक बना देंगे, बीच वाले को ग्रीन बुन देंगे और ग्रीन वाले को पिंक बनाएंगे। तो पिंक का एक फंदा हो गया, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे हमारे यहाँ एक साथ पिंक कलर के हो जाएंगे। अब ये एक फंदा हम ग्रीन कलर से बना देंगे। अब ये जो ग्रीन है इसको हम पिंक से बनाएंगे और ये जो पिंक है इसको हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। यहाँ तीन फंदे हमारे एक जैसे आएंगे। देखिए एक, ये वाला ग्रीन दो और ये वाला पिंक तीन। तो हमने तीन फंदे यहाँ ग्रीन कलर से बनाए। अब ये जो तीन ग्रीन दिख रहे हैं इसमें से एक हम पिंक से बनाएंगे, बीच वाले को ग्रीन से और इस फंदे को पिंक से बनाएँगे। तो और लास्ट के जो तीन बच गए, इनको भी हम पिंक कलर से बुन देंगे। आठ सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं। नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कि हम कैसे कंप्लीट करेंगे। पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। अब ये जो तीन पिंक दिख रहे हैं, इसमें से हम दो फंदे बना देंगे। अब ये वाला जो पिंक है, इसको हम ग्रीन कलर से बनाएँगे। तो ये देखिए, इसको हमने ग्रीन से बनाया। अब ये जो ग्रीन फंदा है, इसको हम पिंक वाले कलर से ऐसे बुन देंगे। अब देखिए, एक ये वाला पिंक, तीन ग्रीन और एक ये पिंक। ये पाँच फंदे अब हम ग्रीन कलर से बना देंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये वाला देखिए, ये जो ग्रीन कलर का फंदा दिख रहा है, इसको हम अपने पिंक कलर के धागे से बना देंगे। तो ये देखिए, इसको हमने पिंक बना दिया। अब यहाँ पर ये जो पांच फंदे पिंक दिख रहे हैं, इसका एक फंदा हम ये ग्रीन से बनाएंगे और तीन हम पिंक से बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो पिंक है, इसको हम ग्रीन से बनाएंगे। और ये देखिए, ये वाला जो ग्रीन है, इसको हम पिंक से बना देंगे। और यहाँ पर देखिए, तीन फंदे ये, एक ये वाला पिंक और एक ये वाला पिंक, पांच फंदे हम ग्रीन कलर से बुन देंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिएगा, ये जो ग्रीन कलर का फंदा दिख रहा है, इसको हम पिंक से बुन देंगे। अब यहाँ पर जो पांच फंदे पिंक हैं, इसका एक हम ग्रीन से बनाएंगे और तीन फंदे पिंक से, एक, दो और ये तीन। अब तीन फंदे पिंक बनाने के बाद ये देखिए, ये जो पिंक फंदा है, इसको हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और ये जो ग्रीन कलर का फंदा है, इसको हम पिंक से बना देंगे। अब देखिए, एक ये वाला पिंक, तीन ग्रीन और एक ये पिंक, पांच फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार और ये वाला पिंक हम ग्रीन से बनाएंगे तो पांच फंदे हमारे ग्रीन कलर से आ गए। अब ये जो ग्रीन कलर से बनाया, इसको हम पिंक से बुन देंगे। अब एक हम यहाँ ग्रीन कलर से बनाएंगे। लास्ट में तीन फंदे बचे हैं, दो design के और एक स्टिच, तो दो हम सीधे बनाएंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। नौ सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं।
अब आ जाइए इसकी दसवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। दसवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए। पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब ये जो दो पिंक दिख रहे हैं, इसमें से हम एक बनाएँगे। ये वाला जो पिंक है, इसको हम ग्रीन कलर से बना देंगे। अब ये देखिए, ये वाला ग्रीन, ये पिंक और ये वाला ग्रीन, ये तीन फंदे हम यहाँ पिंक से बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब देखिए तीन ही फंदे हम यहाँ ग्रीन कलर से बनाएँगे। एक, दो और ये तीन। अब देखिए ये जो ग्रीन कलर का फंदा है, इसको हम यहाँ पिंक से बनाएँगे। तो ये देखिए एक और ये जो पिंक है, इसको भी हम पिंक ही बुन देंगे और इधर जो ग्रीन है, इसको हम पिंक बनाएँगे। अब तीन फंदे आपको जो पिंक दिख रहे हैं, इसमें से एक फंदा हम ग्रीन कलर का बुन देंगे। तो देखिए दो, तीन, पाँच, तीन, आठ, तीन, ग्यारह, एक बारह। एक फंदा हमारा स्टिच है, इसको छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने बारह फंदे का design बनाया है, सेम टू सेम आगे रिपीट करना है। तो अब ये एक फंदा हम पिंक बनाएँगे और पिंक वाले को ग्रीन कर देंगे। अब देखिए ये ग्रीन, ये पिंक, ये ग्रीन, ये तीन फंदे हम पिंक बुन देंगे। एक, दो और ये तीन। अब तीन फंदे यहाँ ग्रीन से बनाएँगे। तो ये देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये देखिएगा ये ग्रीन, ये पिंक और ये ग्रीन, ये तीन फंदे हम पिंक कलर से बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब ये जो तीन फंदे पिंक दिख रहे हैं, इसमें से एक ग्रीन बना देंगे, एक पिंक बनाएँगे और फिर एक हम ग्रीन बना देंगे। अब देखिए ये फिर से एक ग्रीन, एक पिंक और एक ग्रीन, ये तीन फंदे हम पिंक कलर से बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब ये जो हमारे चार फंदे ग्रीन दिख रहे हैं, इसमें से तीन बनाएँगे। एक और ये दो, तीन। अब ये वाला ग्रीन, ये पिंक, ये ग्रीन, ये तीन फंदे हम यहाँ पिंक कलर से बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो पिंक है, इसको हम ग्रीन से बना देंगे और लास्ट के दो फंदे हम पिंक से बुन देंगे। दस सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं, ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है।
ग्यारहवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे। अब इस वाले पिंक को हम ग्रीन कलर से बुन देंगे और ये देखिए एक ये वाला ग्रीन, तीन ये पिंक और एक यहाँ से ग्रीन, तो पांच फंदे यहाँ पिंक कलर से आएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जो बीच वाला फंदा है ये हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। तो देखिए इसको हम ऐसे ग्रीन से बुन देंगे। अब फिर से हमें पांच फंदे पिंक बनाने हैं, एक ये वाला ग्रीन, तीन ये पिंक, एक ये ग्रीन, तो पांच हम पिंक से बना देंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए ये जो पिंक फंदा दिख रहा है इसको हम यहाँ ग्रीन कलर से सीधा बुन देंगे। फिर से हमें पांच फंदे पिंक बनाने हैं, ये एक ग्रीन, तीन पिंक, एक ग्रीन। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे हमारे पिंक आ गए। पूरी सिलाई में अब हमारा ऐसा ही आएगा, पांच पिंक, एक ग्रीन, पांच पिंक, एक ग्रीन। तो अब ये जो ग्रीन वाला फंदा है इसको हम ग्रीन से ही बना देंगे। फिर से हमें पांच फंदे पिंक से बनाने हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जो पिंक फंदा है इसको हम यहाँ ग्रीन कलर से बुन देंगे। फिर से हमें पांच फंदे पिंक से बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये वाला जो ग्रीन कलर का फंदा है इसको हम ग्रीन से बुन देंगे। फिर से पांच फंदे हमें पिंक कलर से बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए लास्ट में दो फंदे बचे हैं, इसमें से हम एक ग्रीन से बुन देंगे और स्टिच को हम पिंक कलर से उल्टा बुन देंगे। तो ग्यारह सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई हैं। बारहवीं सिलाई इसकी उल्टी साइड से, और जो हमने पिंक कलर यानी जो भी आपने अपना बेस कलर लिया होगा उस कलर से उल्टी उल्टी बना देनी है। इसमें ग्रीन कलर से कोई भी फंदा नहीं बनाया जाएगा। पिंक कलर से मैं पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुन देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बारह सिलाइयों में ये design ओवर हो जाता है। अब नेक्स्ट बार के स्टार्टिंग के लिए आप इसमें कुछ सिलाइयाँ अपने बेस कलर से बनाइए। यहाँ पर मैंने ये चार सिलाइयों का गैप रखा है, आप इसमें चार, छः, आठ, दस जितना चाहो इतना एक design से दूसरे design के बीच में गैप रख लीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये design पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए।
अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल की सारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.